उम्र थका नहीं सकती, ठोकरें गिरा नहीं सकती, अगर जीतने की जिद हो तो परिस्थितियां भी हरा नहीं सकती। नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel DJ sir classes पर। और आज हम बात करने वाले हैं साइंस के महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में जो आपके रेलवे यानी कि यहाँ पर ALP, ग्रुप डी, पशु परिचर और सीईटी इन सभी के लिए महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। तो इस क्लास को देखना ना भूलें और आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट्स तक इस वीडियो को पहुंचाइए ताकि प्रत्येक बच्चा इस क्लास को देख सके और इस क्लास का फायदा ले सके। चलिए तो शुरुआत करते हैं और ध्यान रखिएगा आज की अपनी पहली क्लास है जिसमें आपको एमसीक्यू क्वेश्चन मिलने वाले हैं, जिसमें हम बात करेंगे यहाँ पर पीवाईक्यू यानी कि प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन है उन सभी के बारे में बात करेंगे। जो यहाँ पर पिछले जो एग्जाम हुए हैं उन एग्जाम में सारे प्रश्न आए हुए हैं तो आपके लिए महत्वपूर्ण रहेंगे। तो क्लास को देखना ना भूले और इस क्लास के साथ साथ आप DJ Sir Classes के जो चैनल है इसको ज्वाइन कीजिएगा। चलिए तो शुरुआत करते हैं आज की अपनी पहली क्लास। और देखिएगा इसमें पहला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर आ रहा है, तो ध्यान रखोगे आप इसमें पहला प्रश्न है आपके सामने और सबसे सिंपल प्रश्न है। तो प्रश्न क्या है ध्यान दीजिएगा कि कोशिकाओं के अध्ययन को क्या कहा जाता है। देखो सबसे सिंपल प्रश्न है, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, देखना होगा कि प्रश्न में क्या पूछा गया है। तो सिंपल सा प्रश्न है यहाँ पर क्या, एक बार फिर पढ़िएगा इसको, कोशिकाओं के अध्ययन को क्या कहा जाता है। यानी कि आप यहाँ पर ध्यान रखोगे कि जिसके अंतर्गत क्या किया जाता है कि जो कोशिका होती है कोशिकाओं का क्या किया जाता है, यहाँ पर अध्ययन किया जाता है। तो कोशिकाओं का अध्ययन किसके अंतर्गत किया जाता है तो ध्यान रखोगे। ऑप्शन पहला है आपके पास में सीरोलॉजी, ऑप्शन सेकंड है साइटोप्लाज्म और ऑप्शन थर्ड है साइटोलॉजी और ऑप्शन फोर्थ है आपके पास में इटियोलॉजी। तो मैं आपको फाइव सेकंड देता हूं यहां पर इसका जवाब दीजिएगा। फाइव सेकंड है आपके पास में, इस प्रश्न का जवाब दीजिएगा। चलिए तो देखते हैं यहाँ पर क्या इसमें कोशिकाओं के अध्ययन को क्या सीरोलॉजी कहा जाता है, क्या क्या साइटोप्लाज्म कहा जाता है, क्या क्या साइटोलॉजी कहा जाता है क्या, और ऑप्शन डी है क्या इटियोलॉजी कहा जाता है क्या। तो मैं आपको बता दूं कि इसका जो करेक्ट आंसर होगा वह क्या होगा, cytology is the correct answer, cytology. तो देखिएगा अभी हमने बात की यहाँ पर किसके बारे में कि जो कोशिकाएं होती है कोशिकाओं का अध्ययन क्या कहलाता है। तो हमने बात की कि कोशिकाओं का अध्ययन क्या कहलाता है, यहाँ पर साइटोलॉजी कहलाता है। क्या कहलाता है, साइटोलॉजी कहलाता है। और ध्यान रखोगे बच्चों यहाँ पर क्या कि जो साइटोलॉजी जो शब्द है दो शब्दों से मिलकर के बना हुआ है। दो शब्द कौन कौन से होंगे तो ध्यान दोगे यहाँ पर, एक तो है यहाँ पर आपके सामने क्या, साइटो, और एक क्या है, लॉजी। तो यहाँ पर ध्यान रखोगे आप क्या कि जो साइटो है, साइटो का मतलब क्या होता है, ध्यान रखोगे साइटो का मतलब होता है कोशिका और लॉजी का मतलब होता है यहाँ पर स्टडी यानी कि अध्ययन। तो हम बोल सकते हैं यहाँ पर क्या, ध्यान दीजिएगा कि कोशिकाओं का अध्ययन ही क्या कहलाता है, साइटोलॉजी कहलाता है। ध्यान रखोगे यहां पर बात की जा रही है किसकी, कोशिका की। तो ध्यान रखोगे यहां से देखिएगा महत्वपूर्ण प्रश्न बनते हैं, कौन कौन से बनते हैं तो देखिएगा इसमें पहला प्रश्न पूछा जाता है आपसे कि जो कोशिका है, कोशिका की खोज किसने की है। तो ध्यान रखोगे यहाँ पर हम बात कर रहे हैं किसके बारे में, कोशिका की खोज के बारे में। तो कोशिका की खोज जो सर्वप्रथम की है वह की है रॉबर्ट हुक नामक वैज्ञानिक ने। ध्यान रखोगे किसने की है, रॉबर्ट हुक नामक वैज्ञानिक ने कोशिका की खोज की है। और ध्यान रखोगे यहाँ पर जो रॉबर्ट हुक नामक जो वैज्ञानिक है, इन्होंने मृत कोशिका की खोज की थी। कोशिका की खोज की थी, मृत कोशिका की खोज की थी। और ये भी ध्यान रखोगे कि कौन से सन में की थी, तो ध्यान रखोगे यहाँ पर सोलह सौ पैंसठ में की थी। तो हमने बात की यहाँ पर किस किस के बारे में, ध्यान रखोगे कि कोशिका की खोज सर्वप्रथम किसने की है, तो रॉबर्ट हुक नामक वैज्ञानिक ने की है। कौन से सन में की है, तो ध्यान रखोगे सोलह सौ पैंसठ में की है। और ये किस प्रकार की कोशिका थी, मृत कोशिका थी, यानी कि मृत कोशिका की खोज की है किसने, रॉबर्ट हुक नामक वैज्ञानिक ने की है। तो क्या फिर जीवित कोशिका की खोज भी हुई होगी, तो ध्यान रखोगे यहाँ पर हम बात करें बेटा किसके बारे में, जीवित कोशिका के बारे में कि जीवित कोशिका की खोज किसने की है। तो ध्यान रखोगे यहाँ पर जीवित जो कोशिका है, जीवित कोशिका की खोज की है ल्यूवेनहॉक नामक वैज्ञानिक ने की है। ल्यूवेनहॉक नामक वैज्ञानिक ने, ध्यान रखोगे कौन से सन में की है, तो ये भी ध्यान रखोगे यहाँ पर कौन से सन में की है, सोलह सौ चौहत्तर में की है। तो दो प्रश्न बनते अपने यहाँ से, कौन कौन सा, सबसे पहला प्रश्न बनता है कि कोशिका की खोज किसने की है, तो ध्यान रखोगे रॉबर्ट हुक नामक वैज्ञानिक ने की है। कौन से सन में की है, सोलह सौ पैंसठ में की है। ठीक है, कोशिका कौन सी थी, मृत कोशिका थी, यानी कि कोर्क में इसकी खोज की गई थी। दूसरी बात हमने की किसकी, कि जीवित कोशिका की खोज किसने की है, तो ध्यान रखोगे ल्यूवेनहॉक नामक वैज्ञानिक ने की है। कौन से सन में की है, तो ध्यान रखोगे सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में की है। ठीक है, अब देखो क्या यहाँ पर हम बात करें कोशिका की, जो कोशिका होती है, दूसरी बात ध्यान रखोगे कि प्रत्येक जो जीव होता है, प्रत्येक जीवों का शरीर किनसे मिलकर के बना होता है, कोशिकाओं से मिलकर के बना होता है। तो एक और बात ध्यान रखोगे यहाँ पर क्या कि जो कोशिका होती है, कोशिका क्या होती है, ये ये सजीवों के शरीर की, ध्यान रखोगे यहाँ पर सजीवों के शरीर की क्या होती है, संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई होती है। ध्यान रखोगे यहाँ पर हमने बात की है यहाँ पर किसके बारे में कि कोशिका क्या होती है, तो ध्यान रखोगे यहाँ पर जो कोशिका है ये सजीवों के शरीर की क्या होती है, संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई होती है। तो हमने बात की यहाँ पर किसकी, संरचनात्मक की, और दूसरी बात की हमने यहाँ पर किसके बारे में, क्रियात्मक के बारे में। तो यहाँ से एक प्रश्न ये भी बन जाता है क्या कि सजीवों के शरीर की संरचनात्मक व क्रियात्मक इकाई कौन सी होती है, तो ध्यान रखोगे कोशिका होती है। चलिए, तो अभी तक हमने बात की यहाँ पर, देखो ध्यान रखना आपका एक प्रश्न होगा ए, और एक प्रश्न से आपके यहाँ पर चार प्रश्न बनते हैं, ठीक है। तो ध्यान रखोगे अपना प्रश्न था पहला क्या कि कोशिकाओं के अध्ययन को क्या कहा जाता है, तो हमने बात की साइटोलॉजी कहा जाता है, ठीक है। कोशिका की खोज के बारे में बात कर ली हमने कि मृत कोशिका की खोज किसने की और जीवित कोशिका की खोज किसने की है, ठीक है। और कोशिका क्या होती है, कोशिका सजीवों के शरीर की संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई होती है। तो ये पहला प्रश्न था जिसके ऊपर ऊपर लेवल पर हमने बात की यहाँ पर। अब देखिएगा अपना जो ये प्रश्न है, इस प्रश्न के अंदर और महत्वपूर्ण बिंदु कौन कौन से हैं तो उसके बारे में हम बात करेंगे नेक्स्ट स्लाइड पर, तो ध्यान दीजिएगा। हमने बात की यहाँ पर किसके बारे में कि कोशिकाओं के अध्ययन को क्या कहा जाता है, साइटोलॉजी कहा जाता है। क्या कहा जाता है, साइटोलॉजी कहा जाता है। और ध्यान रखोगे इसी के साथ में अपने पास में और क्या था यहाँ पर, अपने पास में था बेटा पहला सीरोलॉजी था। तो ध्यान रखोगे यहाँ पर इसके बारे में भी हम बात करेंगे, किसके बारे में, कि सीरोलॉजी के बारे में भी। तो ध्यान रखोगे सीरम और अन्य जो शारीरिक जो तरल पदार्थ होते हैं उनको क्या कहा जाता है, तो ध्यान रखोगे सीरोलॉजी कहा जाता है। तो आपका पहला प्रश्न बन रहा था यहाँ पर कौन सा, कि कोशिकाओं के अध्ययन को क्या कहा जाता है। इसी प्रकार से आपका दूसरा प्रश्न ये भी बन सकता है यहाँ से क्या, कि सीरम एवं अन्य शारीरिक तरल पदार्थों के अध्ययन को क्या कहा जाता है, तो ध्यान रखोगे क्या उसको कहा जाता है, सीरोलॉजी कहा जाता है। आगे चलते हैं, देखिएगा। हाँ, दूसरी बात यहाँ पर क्या कि रोगों की पहचान और निदान की विवेचना के अध्ययन को क्या कहा जाता है, ईटियोलॉजी कहा जाता है। तो ध्यान रखोगे क्या कहा जाता है, ईटियोलॉजी कहा जाता है, जिसमें क्या किया जाता है कि जो रोग होते हैं रोगों का क्या किया जाता है, निदान किया जाता है। तो ध्यान रखोगे। दूसरी बात करें हम यहाँ पर किसकी, कि कोशिका में, यानी कि कोशिका जो झिल्ली होती है, कोशिका झिल्ली के अंदर क्या होता है, केंद्रक को छोड़कर संपूर्ण पदार्थों को कोशिका द्रव्य यानी कि साइटोप्लाज्म कहा जाता है। तो आपसे प्रश्न ये भी पूछा जा सकता है यहाँ पर क्या, कि कोशिका में कोशिका झिल्ली के अंदर केंद्रक को छोड़कर संपूर्ण जो पदार्थ होते हैं उसको क्या कहा जाता है, तो ध्यान रखोगे कोशिका द्रव्य यानी कि साइटोप्लाज्म कहा जाता है। तो तो यहां पर ध्यान रखोगे ये बात, ठीक है।
इसके बाद हम बात करते हैं कि ये क्या होता है, तो ये रवेदार जेलीनुमा अर्ध तरल पदार्थ है और यह कोशिका के कितने प्रतिशत भाग की रचना करता है, सत्तर प्रतिशत भाग की क्या करता है, ये रचना करता है। इसलिए तो कहा जाता है क्या कि सजीवों के शरीर की जो संरचनात्मक और जो क्रियात्मक इकाई होती है, ठीक है, वो क्या होती है, कोशिका होती है। तो सभी जीवों के अंदर कोशिका का महत्वपूर्ण रोल होता है, तो यहाँ पर ध्यान रखोगे। और एक बात और ध्यान रखोगे यहाँ पर क्या कि आपके सामने यहाँ पर जो महत्वपूर्ण बिंदु दिए गए हैं इनको भी ध्यान रखिएगा, क्योंकि ये भी आपके लिए महत्वपूर्ण साबित होंगे, ठीक है। चलिए, तो पहला प्रश्न अपना यहाँ पर कंप्लीट होता है। सेकंड प्रश्न की ओर हम बढ़ते हैं यहाँ पर, तो ध्यान दीजिएगा। बिल्कुल हाँ भाई, करेक्ट आंसर दिया है यम मीणा, बिल्कुल बेटा, बहुत शानदार, बहुत लाजवाब। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, स्क्रीन पर लग चुका है सेकंड क्वेश्चन। चलिए तो जवाब दीजिएगा इसका। आपसे प्रश्न क्या पूछा गया है, प्रश्न पूछा गया है कि पक्षियों के अध्ययन को क्या कहा जाता है, यानी कि जिसके अंतर्गत क्या किया जाता है, पक्षियों का अध्ययन किया जाता है, उसको क्या कहा जाता है। चलिए जवाब दीजिएगा इसका। चलिए तो देखते हैं यहाँ पर कि अपने सामने कौन-कौन से ऑप्शंस हैं। तो पहला ऑप्शन से आपके सामने हर्पेटोलॉजी, सेकंड ऑप्शन है ऑप्थेल्मोलॉजी एंड थर्ड है एंथ्रोपोलॉजी और फोर्थ है ऑर्निथोलॉजी। तो ध्यान रखिएगा प्रश्न क्या पूछा गया है, पक्षियों के अध्ययन को क्या कहा जाता है। तो ध्यान रखोगे ऑर्निथोलॉजी क्या कहा जाता है, पक्षियों के अध्ययन को क्या कहा जाता है, ऑर्निथोलॉजी कहा जाता है। क्या कहा जाता है, ऑर्निथोलॉजी कहा जाता है। यानी कि इसके अंतर्गत क्या किया जाता है, पक्षियों का अध्ययन किया जाता है। तो ध्यान रखोगे यहाँ पर। हाँ, इसी के साथ साथ हम बात करें बेटाओ यहाँ पर किसके बारे में कि हमने करेक्ट आंसर तो चूज कर लिया यहाँ पर, क्या किसका करेक्ट आंसर क्या है, ऑर्निथोलॉजी है। और इसके बाद हम बात करें बेटाओ कि हर्पेटोलॉजी किसको कहेंगे, ऑप्थेल्मोलॉजी किसको कहेंगे, इसके अलावा एंथ्रोपोलॉजी किसको कहेंगे, तो ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं यहाँ पर। हाँ, तो ये क्या है, सभी ध्यान रखोगे जीव विज्ञान की प्रमुख शाखाएं हैं। और यहां से आप ध्यान रखोगे क्या एनटीपीसी में, एलपी में, ग्रुप डी में, इन सभी में प्रश्न पूछे जाते हैं। तो ध्यान रखोगे जीव विज्ञान की प्रमुख शाखाओं से प्रश्न आता है बेटाओ, तो ध्यान रखोगे। चलिए, तो हमने बात की यहाँ पर किसके बारे में, ऑर्निथोलॉजी। ऑर्निथोलॉजी किसको कहा जाता है, तो हमने बात की है कि पक्षियों का अध्ययन, यानी कि जिसके अंतर्गत क्या किया जाता है, पक्षियों का अध्ययन किया जाता है, उसको ऑर्निथोलॉजी कहा जाता है।
और हर्पेटोलॉजी किसको कहेंगे? तो ध्यान रखोगे उभयचरों एवं सरीसृपों का अध्ययन, यानी जिसके अंतर्गत उभयचर और सरीसृप का क्या किया जाता है, अध्ययन किया जाता है, उसको क्या कहा जाता है, हर्पेटोलॉजी कहा जाता है, ध्यान रखोगे। इसके बाद हम बात करें यहाँ पर किसके बारे में, ऑप्थेल्मोलॉजी। ऑप्थेल्मोलॉजी किसको कहा जाता है? तो ध्यान रखोगे आंखों का चिकित्सकीय अध्ययन किया जाता है, यानी कि आंखों से संबंधित जो भी बीमारियां होती हैं वो उसका क्या किया जाता है, अध्ययन किया जाता है, तो उसको क्या कहा जाता है, ऑप्थेल्मोलॉजी कहा जाता है, ध्यान, ठीक है। आगे बढ़ते हैं एंथ्रोपोलॉजी। हाँ भाई, एंथ्रोपोलॉजी किसको कहेंगे? तो ध्यान रखोगे मानव के क्रमिक विकास का क्या किया जाता है, अध्ययन किया जाता है, यानी कि जिसके अंतर्गत मानव के क्रमिक विकास का अध्ययन किया जाता है उसको क्या कहा जाता है, तो उसको कहा जाता है एंथ्रोपोलॉजी कहा जाता है। तो ध्यान रखिएगा। तो ये विशेष चर्चा की है हमने इन प्रश्नों के बारे में, ठीक है। तो ध्यान रखोगे इन सभी प्रश्नों के बारे में, ये प्रश्न आपके लिए महत्वपूर्ण साबित होंगे, ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट प्रश्न लग चुका है स्क्रीन पर और जवाब दीजिएगा इसका। हाँ भाई, अगर आप इन प्रश्नों का जवाब दे रहे हो तो सबसे पहले आपको क्या करना है, प्रश्न जो क्रमांक है वो भी लिखना है आपको, और उसके बाद में आपका जो ऑप्शन है उसको चूज करना है, ताकि मेरे को भी ध्यान रहे कि आप उसका क्या कर रहे हो, जवाब दे रहे हो, और जो प्रश्न क्रमांक है कि वो कौन सा होगा। तो आपको क्या करना है, प्रश्न क्रमांक सहित जवाब देना है। चलिए तो स्क्रीन पर है आपके सामने प्रश्न क्रमांक तीन। प्रश्न क्या है, ध्यान से पढ़िएगा। सेरीकल्चर शब्द निम्नलिखित में से किससे संबंधित है, यानी कि ध्यान रखोगे यहाँ पर क्या कि जो सेरीकल्चर जो शब्द है ये किससे संबंधित है। चलिए तो ऑप्शन ए है आपके पास में मछली पालन। क्या सेरीकल्चर शब्द मछली पालन से संबंधित है क्या? क्या सेरीकल्चर शब्द रेशम की खेती से संबंधित है क्या? थर्ड है क्या पक्षी पालन से संबंधित है क्या? क्या मधुमक्खी पालन से संबंधित क्या? बताइएगा, जवाब दीजिएगा इसका। चलिए तो मैं बता देता हूं आपको यहां पर क्या कि जो सेरीकल्चर जो शब्द है ये किससे संबंधित है, तो इज द करेक्ट आंसर रेशम की खेती, यानी कि किससे संबंधित होगा, ये रेशम की खेती से संबंधित है। तो ध्यान रखोगे यहाँ पर हम बात कर चुके हैं पक्षी पालन की, तो हम बात कर चुके हैं अभी अभी कि जो पक्षी पालन का अध्ययन होता है वो क्या कहा जाता है, तो उसको कहा जाता है क्या, ऑर्निथोलॉजी, जिसके बारे में हम बात कर चुके हैं। हाँ, मछली पालन का अध्ययन क्या कहलाएगा और मधुमक्खी पालन का अध्ययन क्या कहलाएगा, तो इसके बारे में हम चर्चा करते हैं नेक्स्ट स्लाइड पर, ध्यान रखिएगा। हाँ, यहाँ पर ध्यान रखोगे सेरीकल्चर, सेरीकल्चर की अभी हमने बात की है कि रेशम कीट पालन का अध्ययन क्या कहलाता है।
ठीक है। सेकंड, पिसीकल्चर किसको कहेंगे? तो ध्यान रखोगे मत्स्य पालन का जो अध्ययन होगा उसको क्या कहा जाता है? उसको कहा जाता है पिसीकल्चर, यानी कि जिसके अंतर्गत मछलियों का क्या किया जाता है, अध्ययन किया जाता है, उसको क्या कहेंगे हम? पिसीकल्चर कहेंगे। नेक्स्ट अपने सामने एपीकल्चर। एपीकल्चर किसको कहेंगे? तो ध्यान रखोगे मधुमक्खी पालन का अध्ययन क्या कहलाएगा? एपीकल्चर कहलाएगा। तो ध्यान रखोगे के अंतर्गत क्या किया जाता है? मधुमक्खियों का पालन किया जाता है, ठीक है, यानी मधुमक्खी पालन का अध्ययन क्या कहलाता है? तो ध्यान रखोगे एपीकल्चर कहलाता है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अभी अभी हमने बात की बेटाओ यहाँ पर ध्यान रखोगे इसका एक और एविकल्चर या फिर ऑर्निथोलॉजी हमने बात की है। ध्यान रखोगे फर्स्ट प्रश्न में ही हमने बात की है, मैं बता देता हूं आपको यहाँ पर इसके बारे में, पक्षी पालन के बारे में हमने बात की है। फर्स्ट जो प्रश्न था अपना यहाँ पर, हाँ, फर्स्ट तो साइटोलॉजी वाला था, सेकंड जो क्वेश्चन था बताओ हमने बात की थी इसमें, ध्यान दीजिएगा पक्षियों के अध्ययन को, पक्षियों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? ऑर्निथोलॉजी कहा जाता है। इसके बारे में हमने बात की थी, ध्यान रखोगे। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं हम यहाँ पर। अगला प्रश्न क्या होगा अपना, तो ध्यान दीजिएगा नेक्स्ट प्रश्न, प्रश्न क्रमांक फोर स्क्रीन पर लग चुका है, तो ध्यान दीजिएगा। बिल्कुल भाई एम मीना जवाब दे रहे हैं, बिल्कुल करेक्ट था। ध्यान दीजिएगा प्रश्न क्रमांक फोर्थ लग चुका है, समय है आपके पास में। प्रश्न क्रमांक फोर्थ क्या है, पढ़ते हैं इसको एक बार, ध्यान दीजिएगा। जीवों के वर्गीकरण से संबंधित जीव विज्ञान की शाखा को क्या कहते हैं? तो ध्यान दीजिएगा इसमें बात किसकी जारी की जा रही है, तो ध्यान रखोगे इसमें बात की जा रही है बेटाओ यहां पर किसके बारे में, जीवों के वर्गीकरण के बारे में। सबसे पहली बात तो ये ध्यान रखोगे आप यहाँ पर क्या हमसे पूछा क्या जा रहा है, ठीक है। तो क्या पूछा जा रहा है इसमें, जीवों के वर्गीकरण के बारे में पूछा जा रहा है कि जीवों के वर्गीकरण से संबंधित जीव विज्ञान की शाखा को क्या कहते हैं। तो ध्यान रखोगे ऑप्शन ए है आपके सामने, क्या वर्गीकरण विज्ञान कहा जाता है क्या, क्या नोथोलॉजी कहा जाता है क्या, क्या शरीर रचना विज्ञान कहा जाता है, या फिर सरोविज्ञान कहा जाता है। जवाब दीजिए प्रश्न क्रमांक फोर्थ, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? तो ध्यान दीजिएगा इसका करेक्ट आंसर होगा बेटा यहां पर क्या, वर्गीकरण विज्ञान। क्या होगा? वर्गीकरण विज्ञान। तो ध्यान रखिएगा कि जिस शाखा के अंतर्गत क्या किया जाता है, जीवों का वर्गीकरण किया जाता है, उसे क्या कहा जाता है, यहां पर वर्गीकरण विज्ञान कहा जाता है। क्या कहा जाता है? वर्गीकरण विज्ञान कहा जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। यहां पर इनके जो महत्वपूर्ण बिंदु है वह क्या रहने वाले हैं, तो ध्यान दीजिएगा।
ध्यान दीजिएगा, इसमें जीवों के वर्गीकरण से संबंधित जीव विज्ञान की शाखा को क्या कहा जाता है? वर्गीकरण विज्ञान कहा जाता है, तो ध्यान रखोगे इसमें। और इसके अलावा यहां पर कि ये विभिन्न जातियों के जंतु और पौधे का अध्ययन करता है, यानी कि इसके अंतर्गत क्या क्या किया जाता है, जंतु और पौधों का दोनों का क्या किया जाता है, अध्ययन किया जाता है, ठीक है। इसमें और क्या है तो ध्यान रखोगे सन 1735 ईस्वी में कार्ल लीनियस ने सिस्टमा नेचुरी के आधार पर वर्गीकरण किया था। तो बेटा यहां पर ध्यान रखोगे आप क्या कि कार्ल लीनियस नामक जो वैज्ञानिक है इन्होंने जीवों का जो वर्गीकरण किया है उस इसको आधार बनाया है उन्होंने, तो ध्यान रखोगे यहां पर इन्होंने आधार बनाया था सिस्टमा नेचुरी को आधार बना करके इनका क्या किया था यहाँ पर क्लासिफिकेशन किया था, ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पर किसके बारे में, नोथोलॉजी। नोथोलॉजी किसको कहेंगे तो ध्यान रखोगे धार्मिक मानवीय प्रयास ईश्वर शक्ति का अध्ययन, यानी कि जिसके अंतर्गत क्या किया जाता है, धार्मिक मानवीय प्रयास ईश्वर शक्ति का अध्ययन किया जाता है, उसको क्या कहा जाता है, नोथोलॉजी कहा जाता है। तो बेटाओ ध्यान रखोगे अभी अभी हमने बात की बेटाओ यहाँ पर, हाँ अपने पास में आया था क्या, नोथोलॉजी, तो ध्यान रखेगा नोथोलॉजी किसको कहेंगे, ठीक है। के बाद हम बात करें बेटाओ यहाँ पर किसके बारे में, शरीर रचना विज्ञान, यानी कि जो एनाटॉमी है, एनाटॉमी के बारे में हम बात करें, यानी कि शरीर रचना विज्ञान के बारे में, तो ध्यान रखोगे कि शरीर रचना, शरीर के चीर फाड़, क्या है बेटाओ यहाँ पर चीर फाड़ का क्या किया जा, किया जाता है, अध्ययन किया जाता है, उसे क्या कहा जाता है, उसे कहा जाता है शरीर रचना विज्ञान। तो ध्यान रखोगे यहाँ पर, देखो ध्यान रख लेना क्या सबसे पहले क्या दिया गया है यहाँ पर, शरीर, ध्यान रख लेना इससे शरीर का ही क्या किया जाता है यहाँ पर चीर फाड़ किया जाता है, उसे ही क्या कहा जाता है, एनाटॉमी, यानी कि शरीर रचना विज्ञान कहा जाता है, ध्यान रखो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट अपने पास में यहाँ पर सरोविज्ञान यानी कि लिम्नोलॉजी के बारे में हम बात करें तो ध्यान रखोगे लिम्नोलॉजी सरोविज्ञान किसको कहेंगे कि जिसके अंतर्गत क्या किया जाता है, नदियों, झीलों, तालाबों, जल प्रपातों, अर्धभूमि और जो समुद्र से क्या है अलग है, इन सभी का क्या किया जाता है, अध्ययन किया जाता है, उसे क्या कहा जाता है, तो ध्यान रखोगे यहाँ पर उसे कहा जाता है विज्ञान यानी कि लिम्नोलॉजी कहा जाता है। तो सिंपल सी सिंपल वे में ध्यान रख लीजिएगा बेटाओ आप क्या कि सरोविज्ञान हम किसको कहेंगे, तो ध्यान रखोगे यहाँ पर कि जिसमें क्या किया जाता है, नदियों, झीलों, तालाबों, इन सभी का क्या किया जाता है, अध्ययन किया जाता है, उसे क्या कहा जाता है, सरोविज्ञान कहा जाता है, ठीक है। तो ये प्रश्न क्रमांक अपना जो फोर्थ था उसकी कहानी थी यहां तक कि। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे क्या प्रश्न रहने वाला है अपना, तो ध्यान दीजिएगा। प्रश्न क्रमांक फाइव क्या है, तो पढ़िएगा इसको। जंतु विज्ञान किसका अध्ययन है? सिंपल सा प्रश्न बेटाओ, अगर देखा जाए तो सिंपल सा प्रश्न है और प्रश्न पूछा गया है आरआरबी यही में पूछा गया है, ध्यान रखोगे यहाँ पर जंतु विज्ञान किसका अध्ययन है। तो मैं बता दूं यहाँ पर आपको क्या कि जैसे लिखा हुआ है यहाँ पर क्या कि जंतु, तो ध्यान रखोगे जैसे जानवर ध्यान रख लीजिएगा, यानी कि जिसके अंतर्गत क्या किया जाता है, जानवरों का अध्ययन किया जाता है। तो ध्यान रखोगे जैसे जंतु और जैसे जानवर ध्यान रखोगे, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वह क्या होगा, जानवरों का अध्ययन, यानी कि जंतु विज्ञान किसका अध्ययन है, जानवरों का अध्ययन है, ध्यान रखोगे। ठीक है, चलिए इसके क्या महत्वपूर्ण बिंदु है उसके बारे में हम बात करते हैं यहाँ पर। चलिए हाँ भाई, अपना जो प्रश्न क्रमांक था, प्रश्न क्रमांक पांच, इसका जो करेक्ट आंसर था वह तो क्या था अपना यहाँ पर जानवरों का अध्ययन क्या कहलाता है, जंतु विज्ञान। ठीक है, इसमें बात की जाती है बेटाओ यहाँ पर विषाणुओं की बात करें अगर हम, तो ध्यान रखोगे विषाणुओं का जो अध्ययन होगा वह क्या कहलाता है, तो वह कहलाता है यहाँ पर वायरोलॉजी कहलाता है बेटाओ, ध्यान रखोगे क्या कहलाता है, वायरोलॉजी कहलाता है। ठीक है, ध्यान रखोगे। इसके बाद आगे बात करते हैं हम नेक्स्ट प्रश्न, प्रश्न क्रमांक छह लग चुका है स्क्रीन पर, तो जवाब दीजिएगा इसका। प्रश्न क्रमांक छह है जो क्या है, तो ध्यान रखोगे यहाँ पर पादप विज्ञान में किसका अध्ययन किया जाता है, तो ध्यान रखोगे पादप विज्ञान में किसका अध्ययन किया जाता है। मैं बता दूं आपकी जानकारी के अनुसार यहाँ पर कि बात की जा रही है किसकी, पादप विज्ञान की बात की जा रही है, तो ध्यान रखोगे यहाँ पर प से क्या ध्यान रखोगे, पौधे ध्यान रख लीजिएगा, प से पौधे और प से पादप, यानी कि इसके अंतर्गत पादप विज्ञान में किसका अध्ययन किया जाता है, तो ध्यान रखोगे करेक्ट जो आंसर होगा वह क्या होगा, पौधों का, यानी कि बात ही किसकी की जा रही है, प्लांट्स की, यानी कि पादपों की बात की जा रही है, तो ध्यान रखोगे इसमें इस द करेक्ट आंसर कौन सा है बेटा, यहाँ पर पौधा यानी कि जो प्लांट्स है, प्लांट्स करेक्ट आंसर होगा, तो ध्यान रखिएगा इसमें। चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर हम बात करते हैं। चलिए हाँ भाई, कुछ महत्वपूर्ण बिंदु है इसके यहाँ पर कौन कौन से हैं तो देखते हैं इनको भी। सबसे पहले बात की यहाँ पर किसके बारे में, वही फाइटोलॉजी। फाइटोलॉजी यानी कि यहाँ पर पौधों का अध्ययन पादप विज्ञान के अंतर्गत किया जाता है। वनस्पति विज्ञान प्राचीन ग्रीक शब्द से लिया गया है। कौन से शब्द से लिया गया है, ग्रीक शब्द से लिया गया है, जिसका अर्थ है यहाँ पर क्या, चारागाह, घास या चारा।
ठीक है, तो ध्यान रखोगे इस प्रश्न। हाँ, और एक प्रश्न आपके लिए है, मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा आप। यहाँ पर सिंपल सा प्रश्न है, क्या वनस्पति विज्ञान के जनक कौन है? मैं आपसे एक प्रश्न पूछ रहा हूं, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा आप क्या वनस्पति विज्ञान के जनक कौन है, फादर ऑफ बॉटनी के बारे में आपको बताना है। ये प्रश्न आपके लिए छोड़, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट प्रश्न अपना यहाँ पर कौन सा है, तो प्रश्न क्रमांक सात जो स्क्रीन पर लग चुका है, जवाब दीजिएगा इसका, ध्यान रखिएगा। माइकोलॉजी के अध्ययन से संबंधित है। आपसे क्या पूछा गया है, माइकोलॉजी पूछा गया है कि माइकोलॉजी के अध्ययन से संबंधित है। तो बताओ यहाँ पर क्या संबंधित है, क्या मानव कोशिकाएं संबंधित है, क्या कवक संबंधित है, या फिर विषाणु संबंधित है, या फिर जीवाणु संबंधित है? बताइएगा, प्रश्न का जवाब दीजिएगा, प्रश्न का जवाब दीजिएगा। तो मैं बता दूं यहाँ पर कि माइकोलॉजी के अध्ययन से संबंधित है यहाँ पर क्या कवक, तो ध्यान रखोगे यहाँ पर हमने बात की किसके बारे में, ध्यान दीजिएगा, माइकोलॉजी के बारे में हमने बात की है यहाँ पर माइकोलॉजी। तो ध्यान रखोगे माइकोलॉजी का जो अध्ययन होगा उसमें यानी कि किसकी बात की जाती है बेटाओ, कवकों की बात की जाती है, यानी कि कवक की बात की जाती है। और इसी के साथ साथ आपकी जानकारी के अनुसार मैं बता दूं यहाँ पर अगर एक प्रश्न आपको पूछा जाता है क्या कि फाइकोलॉजी, क्या पूछा जाता है आपसे, फाइकोलॉजी अगर आपसे पूछा जाता है यहाँ पर, तो इसका जवाब क्या होगा, तो ध्यान रखोगे फाइकोलॉजी की बात करें हम यहाँ पर, ध्यान रखोगे शैवालों का जो अध्ययन होता है, शैवालों का जो अध्ययन होता है बेटाओ उसको क्या कहा जाता है, उसको कहा जाता है फाइकोलॉजी कहा जाता है। देखो इसको समझने का सबसे महत्वपूर्ण तरीका है आपका यहाँ पर क्या कि माइकोलॉजी की हम बात करें और फाइकोलॉजी की हम बात करें, ठीक है। तो यहाँ पर आप ध्यान ध्यान रख लीजिएगा, क्या ध्यान रख सकते हो बेटाओ आप यहाँ पर क्या कि ये तो ध्यान रखोगे आप यहाँ पर, ये तो है फाइकोलॉजी, प, प से क्या निकल करके आता है यहाँ पर ध्यान रखोगे आप, पिता निकल करके आता है, प से पिता समझ लीजिएगा आप यहाँ पर, ठीक है, और म से मां समझ लीजिएगा, ठीक है। तो एक बार क्या हुआ कि जो कवक और जो शैवाल है, कवक और शैवाल के बीच में क्या हुई, लड़ाई हुई, और जब इन दोनों के बीच में लड़ाई हुई तो दोनों को बहुत बड़ा गुस्सा आ गया, और गुस्सा आने के बाद ये दोनों कहां पे चले गए, तो यहाँ पर बेटा ध्यान रखोगे कि जो फाइकोलॉजी की हम बात करें, ये तो उस करके कहां पे चले गए, रूट करके कहां पर चले गए, अपने पिता के चले गए। तो फर्स्ट से क्या निकल के आता है यहाँ पर फाइकोलॉजी। और जो कवक है ये कवक कहाँ चली गई थी, अपने मायके चली गई थी, तो म से क्या निकल करके आता है यहाँ पर माइकोलॉजी, तो ध्यान रख लीजिएगा यहाँ पर, ठीक है। तो फाइकोलॉजी का अध्ययन तो क्या कहलाता है यहाँ पर, शैवाल कहलाता है, और माइकोलॉजी का अध्ययन क्या कहलाता है यहाँ पर, कवक कहलाता है, ध्यान रखोगे, ठीक है। और इससे संबंधित और महत्वपूर्ण की क्या रहने वाले हैं यहाँ पर, चलिए आगे बढ़ते हैं, ध्यान दीजिएगा। हाँ भाई चलो नेक्स्ट प्रश्न है आपके सामने, यहाँ पर प्रश्न क्रमांक आठ है। प्रश्न क्रमांक आठ स्क्रीन पर लग चुका है, तो ध्यान दीजिएगा। प्रश्न क्या पूछा गया है आपसे? प्रश्न पूछा गया है कि विभिन्न प्रकार के ऊतकों के अध्ययन को क्या कहा जाता है। तो ध्यान रखोगे, ऑप्शन ए है आपके सामने कोशिका जीव विज्ञान, बी है सेल फिजियोलॉजी, और ऑप्शन सी है साइटोलॉजी, और ऑप्शन डी है ऊतक विज्ञान। तो क्या कहा जाता है? पांच सेकंड का टाइम है आपके सामने, जवाब दीजिएगा इसका। चलिए प्रश्न को आगे बढ़ाते हैं। हाँ, यहाँ पर इसका जो करेक्ट आंसर होगा बेटाओ ये होगा ऊतक विज्ञान यानी कि हिस्टोलॉजी। तो ध्यान रखोगे यहाँ पर कि जिसके अंतर्गत ऊतकों का अध्ययन किया जाता है उसको क्या कहा जाता है? उसको कहा जाता है ऊतक विज्ञान कहा जाता है। ठीक है, साइटोलॉजी की हम बात कर चुके हैं यहाँ पर। ठीक है, चलिए प्रश्न क्रमांक नौ है, जानवरों के उनके पर्यावरण के साथ संबंधों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? यानी कि यहां पर बात की जाती है बेटाओ किसकी? जानवरों की, और जानवर किससे संबंधित है? जीव से संबंधित है, यानी जीव और पर्यावरण के बीच जो संबंध होता है, किस किस के बीच में, ध्यान रखोगे यहाँ पर किस किस के बीच की बात की जा रही है, जीव और पर्यावरण के संबंध की बात की जा रही है कि जीव और पर्यावरण के बीच में जो संबंध होता है उसे क्या कहा जाता है। तो ध्यान रखोगे यहाँ पर क्या इथोलॉजी कहा जाता है, क्या एंटोमोलॉजी कहा जाता है, या फिर क्लाइमेटोलॉजी कहा जाता है, या फिर इकोलॉजी कहा जाता है। तो बताइएगा इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो ध्यान रखोगे इसका करेक्ट आंसर होगा इकोलॉजी, यानी कि जिसमें जीव और पर्यावरण के बीच जो संबंध होता है उसे इकोलॉजी कहा जाता है। ध्यान रखोगे। चलिए प्रश्न को आगे बढ़ाते हैं हम यहाँ पर। हाँ, प्रश्न क्रमांक टेन पढ़िएगा प्रश्न को। प्रश्न क्या है? टेक्सोनोमी मूल रूप से संबंधित है, यानी कि टेक्सोनोमी है ये किससे संबंधित है? तो ध्यान रखोगे ऑप्शन ए है आपके सामने जैव विविधता, ऑप्शन बी कर ढांचा, ऑप्शन सी खगोल विज्ञान की एक शाखा, ऑप्शन डी है मानव व्यवहार का अध्ययन। तो बताइएगा इस करेक्ट आंसर क्या होगा। चलिए तो ध्यान रखिएगा करेक्ट आंसर होगा इसका जैव विविधता, यानी कि जिसके अंतर्गत क्या किया जाता है कि जो जीव होते हैं उन जीवों का यहाँ पर क्या, यानी कि जो पृथ्वी होती है इस पृथ्वी पर उपस्थित जो समस्त जो जीव होते हैं उनके बारे में अध्ययन किया जाता है, ध्यान रखोगे। ठीक है, तो ये था यहाँ पर। नेक्स्ट प्रश्न की हम बात करते उठाओ यहाँ पर। हाँ देखो अभी अभी हमने बात की है किसके बारे में, टेक्सोनोमी। टेक्सोनोमी को हम बोलेंगे वर्गीकी विज्ञान।
वर्गीकी जो विज्ञान है मूल रूप से किससे संबंधित है, ध्यान रखोगे जैव विविधता से संबंधित है। और आधुनिक वर्गीकरण की नींव सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न बनता है बेटा यहाँ पर, ध्यान रखोगे इंपॉर्टेंट प्रश्न बनता है क्या कि आधुनिक वर्गीकरण की नींव किसने डाली थी, तो ध्यान रखोगे कैरोलस लीनियस। ध्यान रखिएगा किसकी बात की जा रही है, कैरोलस लीनियस ने अपनी पुस्तक सिस्टेमा जो नेचर है उसमें, और यानी कि कैरोलस लीनियस नामक वैज्ञानिक ने एक जो बुक लिखी थी उस बुक के अंतर्गत बताया था इस बारे में। और इसी के साथ साथ यहाँ पर ध्यान रखोगे आप क्या, द्विनाम जो पद्धति है बेटाओ या प्रणाली जिसको बोला जाता है, तो द्विनाम प्रणाली बनाने का जो है वो भी किसको दिया गया है, तो ध्यान रखोगे कैरोलस लीनियस नामक वैज्ञानिक को दिया गया है। किसको दिया गया है, कैरोलस लीनियस नामक वैज्ञानिक को दिया गया है, ध्यान रखोगे यहाँ पर। चलिए आगे बढ़ते हैं। इस प्रणाली के अनुसार प्रत्येक प्राणी के नाम का प्रथम जो शब्द होता है वंश को किसको प्रदर्शित करता है, वंश को, और जो दूसरा जो शब्द है वो जाति यानी कि स्पीसीज को क्या करता है, प्रदर्शित करता है। तो ध्यान रखोगे यहां से हमने बात की है कि दो प्रश्न बन रहे हैं और दो प्रश्न कौन कौन से बन रहे हैं अपने पास में यहाँ पर। तो सबसे पहला प्रश्न कि वर्गीकरण की जो नींव है वो किसने डाली थी, तो कैरोलस लीनियस नामक वैज्ञानिक ने। दूसरा प्रश्न क्या बनता है यहाँ पर कि द्विपद नाम जो पद्धति है ये किसके द्वारा दी गई है, ये भी दी गई है बेटाओ किसके द्वारा, कैरोलस लीनियस नामक वैज्ञानिक के द्वारा। और यहाँ पर जो कैरोलस लीनियस नामक जो वैज्ञानिक है इन्होंने जो द्विपद नाम पद्धति दी है, देखो हम यहाँ पर नाम भी ले रहे हैं बेटाओ क्या कि द्विपद नाम पद्धति, द्वि का मतलब क्या होगा यहाँ पर दो, और पद का मतलब क्या होगा पद, की इसके अंतर्गत कितने पद होते हैं, दो पद, जिनमें से एक किसको प्रदर्शित करता है, वंश को प्रदर्शित करता है, और दूसरा किसको प्रदर्शित करता है, तो ये प्रदर्शित करता है बेटा यहाँ पर किसको, जाति को यानी कि स्पीसीज को क्या करता है, प्रदर्शित करता है, ध्यान रखोगे। और इसमें जब कोई भी जो प्लांट्स होता है, प्लांट्स का जब बोटेनिकल नेम लिखा जाता है तो उसमें सबसे पहला जो अक्षर होता है वह किसको प्रदर्शित करता है, यानी कि जो शब्द होता है वह किसको प्रदर्शित करता है, वंश को प्रदर्शित करता है, और दूसरा किसको करता है, जाति को यानी कि स्पीसीज को प्रदर्शित करता है। फॉर एग्जाम्पल के तौर पर हम यहाँ पर बात करें इसके बारे में, जैसे हमने नाम लिखा यहाँ पर किसका, आम का। आम का वानस्पतिक नाम की हम बात करें यहाँ पर तो क्या होगा, मेंजीफेरा इंडिका। क्या होता है, मेंजीफेरा इंडिका। तो ध्यान रखोगे मेंजीफेरा जो इंडिका है तो मेंजीफेरा किसको प्रदर्शित करता है, ये वंश को, और जो इंडिका ये किसको प्रदर्शित करती है, यहाँ पर स्पीसीज को प्रदर्शित। ठीक है, तो ये यहां तक की कहानी थी। चलिए प्रश्न को आगे बढ़ाते हैं हम यहाँ पर। चलिए उठाओ, आगे बात करते हैं प्रश्न क्रमांक 11 और पढ़िएगा इसको। जीव विज्ञान की कौन सी शाखा वंशानुक्रम पैटर्न के माध्यम पर केंद्रित है। देखो क्या प्रश्न पूछा गया है आपसे यहाँ पर कि जो जीव विज्ञान की कौन सी ऐसी शाखा है जो किस पर आधारित है।
वंशानुक्रम पैटर्न पर है। तो ध्यान रखोगे क्या विकासीय जीव विज्ञान है या फिर मानव शास्त्र है या फिर आनुवंशिकी है या जैव प्रौद्योगिकी है। तो ध्यान रखोगे इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, तो ध्यान रखोगे यहाँ पर इसका सही जवाब होगा बेटा यहाँ पर आनुवंशिकी, यानी कि जो जेनेटिक्स है वह किस पर आधारित है, वंशानुक्रम पैटर्न पर आधारित है। ठीक है, चलिए इसमें और कौन कौन से महत्वपूर्ण बिंदु रहने वाले हैं तो ध्यान रखोगे। सबसे पहली बात यहाँ पर क्या कि आनुवंशिकी जीव विज्ञान की वह शाखा है जो वंशानुक्रम पैटर्न को, यानी जो वंशानुक्रम पैटर्न है उसका क्या करते हैं यहाँ पर अध्ययन, यानी कि इस पर केंद्रित है। तो ध्यान रखोगे यहाँ पर कि जो आनुवंशिकी है, आनुवंशिकी किसको कहेंगे, तो ध्यान रखोगे कि आनुवंशिकी जीव विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत क्या किया जाता है, वंशानुक्रम जो पैटर्न होता है इसका अध्ययन किया जाता है या इस पर आधारित है। चलिए एक इंपॉर्टेंट प्रश्न बनता है यहां से। इंपॉर्टेंट प्रश्न क्या बनता है कि आनुवंशिकी के जनक कौन है, तो ध्यान रखोगे Gregor John Mendel. Gregor John Mendel आनुवंशिकी के जनक यानी कि फादर ऑफ जो जेनेटिक्स है वह कौन है, ग्रेगर जॉन मेंडल है। और बहुत सी बार क्या है, सिर्फ और सिर्फ क्या नाम आता है यहाँ पर, मेंडल। कभी ये भी प्रश्न किया जाता है यहाँ पर, मेंडल का पूरा नाम क्या है, तो ध्यान रखोगे मेंडल का पूरा नाम क्या है, तो ध्यान रखोगे ग्रेगर जॉन मेंडल। क्या नाम है, ग्रेगर जॉन मेंडल, ध्यान रखोगे। ठीक है, इन्होंने क्या किया था, तो ध्यान रखिएगा आनुवंशिकी शब्द का प्रयोग, हाँ भाई नेक्स्ट बात ध्यान रखोगे आप यहाँ पर क्या, देखो इनके अंतर्गत ऐसा होता है क्या कि खोज तो कोई और करता है, शब्द कोई और देता है, तो ये सारी चीजें आप ध्यान रखोगे। यहाँ पर बात की जा रही है किसकी, शब्द की। आनुवंशिकी जो शब्द है इसका प्रयोग सबसे पहले किसके द्वारा किया गया, यहाँ पर बेटसन द्वारा किया गया। कौन से सन में, 1906 में किया गया है, ध्यान रखना। ठीक है, फादर ऑफ जेनेटिक्स की बात की जाए तो वो तो क्या आएगा, ग्रेगर जॉन मेंडल। और शब्द की बात की जाए तो फिर क्या आएगा, बेटसन। कौन से सन में, 1906। हाँ, प्रत्येक जीव में बहुत से ऐसे गुण होते हैं जो पीढ़ी दर पीढ़ी माता पिता से उनकी संतानों में संचारित होते रहते हैं और जीवों के इन मूल गुणों का संभरण आनुवंशिकता कहते हैं। यानी कि यहाँ पर जो आनुवंशिक जो गुण होते हैं वो माता पिता से पीढ़ी दर पीढ़ी क्या होते रहते हैं, संचरित होते रहते हैं, ध्यान रखोगे। यानी कि एक जो पीढ़ी होती है उसके जो गुण होंगे वो दूसरी पीढ़ी में क्या हो जाएंगे, प्रवेश कर जाएंगे, ध्यान रखोगे। ठीक है, इसी के कारण प्रत्येक जीव के गुण अपने माता पिता के समान होते हैं। किसके समान होते हैं, अपने माता पिता के समान होते हैं, ध्यान रखोगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर नेक्स्ट प्रश्न, प्रश्न क्रमांक 12, आपसे क्या प्रश्न पूछा गया है, विटीकल्चर क्या है। प्रश्न क्या पूछा गया आपसे, विटीकल्चर क्या है। तो ऑप्शन ए है आपके सामने सब्जियों की खेती, बी है आम की खेती, और सी है अंगूर की खेती, और डी है फूलों की खेती। तो बताइएगा, इसका सही जवाब दीजिएगा, क्या होगा बता देता हूं आपको। चलिए, अंगूर की खेती क्या होगा, करेक्ट आंसर क्या होगा, अंगूर की खेती, ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। हाँ भाई, बात की हमने विटीकल्चर, विटीकल्चर किसको कहा जाता है, तो ध्यान रखा हमने अंगूर की जो खेती होती है उसको कहा जाता है। तो फिर सब्जियों की खेती को क्या कहा जाता है, तो ध्यान रखिएगा ओलेरीकल्चर। सब्जियों की खेती ओलेरीकल्चर कहलाती है, और फूलों की जो खेती होती है उसको क्या कहा जाता है, फ्लोरिकल्चर कहा जाता है। और मैं बता दूं आपको यहाँ पर एक सिंपल सा तरीका, फ से क्या निकल कर के आता है बेटा, यहाँ पर फल, सॉरी फूल, क्या निकल के आता है यहाँ पर फूल, फ से क्या निकल के आता है यहाँ पर फूल, ध्यान रखोगे। और फ से ही क्या बनता है एक यहाँ पर फ्लोरी, तो ध्यान रखना बेटा यहाँ पर क्या कि जो फूलों की जो खेती होती है, फूलों की खेती को क्या कहा जाता है, फ्लोरिकल्चर कहा जाता है, ध्यान रखोगे। क्या कहा जाता है, फ्लोरिकल्चर कहा जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न को आगे बढ़ाते हैं हम। यहाँ पर प्रश्न क्रमांक आपके सामने आ चुका है, प्रश्न क्रमांक तेरह, पढ़िएगा ध्यान से इसको, क्या है। हाँ भाई बबलू जवाब दे रहे हो बेटा आप, आप प्रश्न क्रमांक लगाइएगा। प्रश्न क्रमांक जो भी स्टूडेंट्स जवाब दे रहे हैं वो प्रश्न क्रमांक लगाइए, ठीक है। प्रश्न क्रमांक लगा करके उसका जवाब दे, ठीक है, ताकि मैं भी उसकी पहचान कर सकूं प्रश्न क्रमांक कौन सा है, ठीक है। चलिए प्रश्न आपके सामने, हिमेटोलॉजी का अध्ययन से संबंधित है, यानी कि हिमेटोलॉजी का अध्ययन किससे संबंधित है, तो पहला ऑप्शन है आपके सामने पौधे की प्रजनन प्रणाली, बी रक्त, सी जानवरों के खान पान की आदत, ऑप्शन डी हड्डियां। बताइएगा इसका जवाब दीजिएगा, क्या होगा, हिमेटोलॉजी का अध्ययन किससे संबंधित है। चलिए तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वह कौन सा होगा, रक्त होगा। ध्यान रखोगे कौन सा होगा, रक्त होगा। और मैं आपको बता देता हूं यहाँ पर इसके बारे में हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं, इसके बारे में, रक्त के बारे में। तो ध्यान रखोगे बेटा यहाँ पर हर बार प्रत्येक एग्जाम में रक्त से प्रश्न पूछा जाता है, न जाने कितनी बार प्रश्न पूछा गया है आपसे यहाँ पर कि रक्त की जो पीएच वैल्यू होती है वह कितनी होती है। तो ध्यान रखोगे रक्त की पीएच वैल्यू होती है बेटा यहाँ पर 7.4, कितनी होती है, 7.4 होती है, यानी कि ये कैसा होता है, तो ध्यान रखोगे यहाँ पर ये होता है हल्का क्षारीय होता है, क्या होता है, हल्का क्षारीय होता है। तो मैं बता दूं आपको न जाने कितनी बार एग्जाम में, एसएससी में, railway में, सेकंड ग्रेड में, इन सभी एग्जाम में प्रश्न पूछा गया है रक्त का पीएच मान कितना होता है, तो ध्यान रखोगे 7.4 होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
हाँ, हमने बात की अभी हिमेटोलॉजी का अध्ययन किससे संबंधित है बेटा, बता चुके हैं, रक्त से संबंधित है। महत्वपूर्ण बिंदु एक और डेंड्रोलॉजी, डेंड्रोलॉजी की बात की जाती है तो ध्यान रखोगे वृक्षों एवं झाड़ियों का जो अध्ययन है वह डेंड्रोलॉजी कहलाता है। टिश्यू कल्चर तो ध्यान रखोगे कृत्रिम माध्यम से ऊतकों का संवर्धन क्या कहलाता है, टिश्यू कल्चर कहलाता है। तो ध्यान भी रखोगे आप, टिश्यू, टिश्यू किसको कहा जाता है, ऊतकों को कहा जाता है, तो ध्यान रखोगे। नेक्स्ट वायरोलॉजी, हमने पहले भी बात की बेटा, वायरोलॉजी किसको कहा जाता है, विषाणुओं का अध्ययन, यानी कि वायरस जो विषाणु होते हैं उनका अध्ययन किया जाता है, उसे क्या कहा जाता है, वायरोलॉजी कहा जाता है। ठीक है, चलिए प्रश्न क्रमांक को आगे बढ़ाते हैं हम यहाँ पर। नेक्स्ट प्रश्न आपका रहने वाला है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पशु व्यवहार के जैविक अध्ययन का सबसे अच्छा वर्णन करता है? सबसे उचित और सटीक जवाब आपको यहां से चुनना है क्या कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पशु व्यवहार के जैविक अध्ययन का सबसे अच्छा क्या करता है, वर्णन करता है। तो ऑप्शन है आपके सामने, पहला ईटियोलॉजी, इथनोलॉजी, एंटोमोलॉजी, इथोलॉजी। जवाब दीजिएगा इसका। तो ध्यान रखोगे, बता देता हूं मैं आपको यहां पर इसका जो करेक्ट आंसर रहने वाला है वह कौन सा है, इथोलॉजी है, ध्यान रखोगे। ठीक है, जिसके अंतर्गत क्या किया जाता है यहाँ पर पशु व्यवहार के जैविक अध्ययन का सबसे अच्छा क्या किया जाता है, वर्णन किया जाता है। तो देखिए क्या सबसे अच्छा वर्णन करता है क्या। नेक्स्ट क्या इसमें महत्वपूर्ण बिंदु रहने वाले बेटाओ, तो ध्यान रखोगे हमने बात की है इसमें इटियोलॉजी, इसमें चलिए ध्यान दीजिएगा इसमें प्रश्न क्रमांक था अपना यहाँ पर क्या कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पशु व्यवहार के जैविक अध्ययन का अच्छा वर्णन करता है। तो अच्छा वर्णन कौन सा करता है बेटा यहाँ पर इथोलॉजी, ध्यान रखोगे आप, क्या ध्यान रखोगे इसमें, इथोलॉजी ध्यान रखोगे। ठीक है, चलो ये कुछ अलग ही आ गया है यहाँ पर, ध्यान रखना आप। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम लेते हैं बेटा यहाँ पर प्रश्न क्रमांक जो पंद्रह है उसकी बात करें हम यहाँ पर क्या मॉर्फोलॉजी, क्या ध्यान रखोगे बेटा यहाँ पर मॉर्फोलॉजी क्या है, तो इसमें ध्यान रखोगे क्या कीड़ों का अध्ययन है या फिर मानव विकास का अध्ययन या फिर जीव की आकृति, उसकी संरचना और विशिष्ट संरचनात्मक गुणों का अध्ययन, या फिर ऑप्शन डी है आपके सामने जीव और पर्यावरण की परस्पर निर्भरता का अध्ययन। जवाब दीजिएगा इसका सही से। तो मैं बता देता हूं आपको मॉर्फोलॉजी क्या है, तो मॉर्फोलॉजी है जीव की आकृति, उसकी संरचना और विशिष्ट संरचनात्मक गुणों का अध्ययन, यानी कि जीव विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत क्या किया जाता है, जीव की आकृति, उसकी संरचना और विशिष्ट संरचनात्मक गुणों का अध्ययन किया जाता है, उसे क्या कहा जाता है, उसे कहा जाता है मॉर्फोलॉजी कहा जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
अभी अभी अपने बात की बेटाओ मॉर्फोलॉजी यानी कि आकारिकी के बारे में। जीव विज्ञान की एक शाखा है जिसके अंतर्गत किसी जीव की आकृति, उसकी संरचना और विशिष्ट संरचनात्मक गुणों का क्या किया जाता है, अध्ययन किया जाता है, उसे क्या कहा जाता है, मॉर्फोलॉजी कहा जाता है। चलिए प्रश्न क्रमांक को आगे बढ़ाते हैं हम। यहाँ पर प्रश्न क्रमांक 16 लग चुका है स्क्रीन पर, जवाब दीजिएगा इसका। प्रश्न क्या है, सब्जियों, फूलों और सॉरी सब्जियों, फलों और फूलों जैसी उच्च मूल्य वाली फसलों की खेती को क्या कहा जाता है? तो ऑप्शन ए है आपके सामने सेरीकल्चर, ऑप्शन बी है पिसीकल्चर, ऑप्शन सी एपीकल्चर और ऑप्शन डी है हॉर्टिकल्चर। तो इसका सही जवाब होगा यहाँ पर क्या, हॉर्टिकल्चर। यानी कि हॉर्टिकल्चर किसको कहेंगे? सब्जियों, फलों और फूलों जैसी उच्च मूल्य वाली फसलों की खेती को क्या कहा जाता है, हॉर्टिकल्चर कहा जाता है। चलिए प्रश्न क्रमांक को आगे बढ़ाते हैं, उससे पहले कुछ महत्वपूर्ण बिंदु हैं, ध्यान रखोगे। क्या हॉर्टिकल्चर विज्ञान की वह शाखा है जिसमें अनाज, फूलों और पौधों को उगाने से लेकर उसके व्यापार तक का क्या किया जाता है, अध्ययन किया जाता है, ध्यान रखेगा। हॉर्टिकल्चर मानव उपयोग के लिए, मानव उपयोग के लिए इस्तेमाल होने वाले पौधों के विज्ञान, तकनीक और विपणन से जुड़ा क्षेत्र है। इसे दो भाग, दो भाग कौन कौन से होंगे? एक तो होगा बेटा यहाँ पर खाद्य भाग होगा, यानी खाने वाला भाग होगा जो जिसके अंतर्गत आएगा फल आ जाएगा, सब्जी है, अनाज है। और एक दूसरा भाग कौन सा होगा, अखाद्य भाग होगा, जिसके अंतर्गत होगा बेटा फूल होगा, पौधे होंगे जिसको नहीं खाया जाता, ठीक है। तो इन दोनों के रूप में तो पहला भाग तो हो गया आपका यहाँ पर खाद्य भाग और दूसरा कौन सा हो गया, अखाद्य भाग हो गया। तो ये आपके यहाँ पर थे महत्वपूर्ण प्रश्न, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न क्रमांक को आगे बढ़ाते हैं। हाँ भाई, प्रश्न पूछा गया आपसे क्या कि एपिग्राफी का क्या अभिप्राय है, एपिग्राफी का क्या मतलब है? तो ध्यान रखोगे, कंकालों का अध्ययन है क्या, शिलालेखों का अध्ययन है, या फिर मानचित्रों का अध्ययन है, या फिर सिक्कों का अध्ययन है? तो बताइएगा इसका सही जवाब बताओ। तो मैं बता देता हूं यहाँ पर इज द करेक्ट आंसर शिलालेखों का अध्ययन, शिलालेखों का अध्ययन ध्यान रखोगे, यानी एपिग्राफी का अभिप्राय क्या होता है, शिलालेखों का अध्ययन होता है। प्रश्न क्रमांक को फिर आगे बढ़ाते हैं हम यहाँ पर। हाँ, अभी अभी हमने बात की बताओ यहाँ पर किसके बारे में, तो ध्यान रखोगे एपिग्राफी की हम बात कर चुके हैं यहाँ पर। क्या एपिग्राफी क्या होगा बेटा, यहाँ पर शिलालेखों का अध्ययन होगा। ओस्टियोलॉजी की हम बात करें तो ओस्टियोलॉजी किसको कहेंगे, कंकालों का अध्ययन क्या कहलाता है, ओस्टियोलॉजी। और इसी के साथ में कार्टोग्राफी, कार्टोग्राफी ध्यान रखोगे मानचित्रों का अध्ययन क्या कहलाता है।
कार्टोग्राफी कहलाता है, ध्यान रखोगे। न्यूमिस्मेटिक, तो ध्यान रखोगे सिक्कों का अध्ययन क्या कहलाता है, न्यूमिस्मेटिक कहलाता है बेटा। यहाँ पर तो ध्यान रखेगा आपका प्रश्न एक होगा, लेकिन यहाँ पर आप चार प्रश्न तैयार करेंगे बेटा, ध्यान दीजिएगा। आगे नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट प्रश्न, निम्नलिखित में से किसमें मनुष्य का अध्ययन होता है? आपको क्या बताना है कि कौन सी शाखा के अंतर्गत मनुष्य का अध्ययन किया जाता है, हम बोल सकते हैं बेटा। यहाँ पर प्रश्न क्या है आपका कि निम्नलिखित में से किसमें मनुष्य का अध्ययन होता है, ध्यान रखोगे। सबसे पहला है आर्कियोजूलो आर्कियोजूलॉजी, सेकंड है आर्कियोलॉजी और थर्ड है एंथ्रोपोलॉजी, फोर्थ है एंड्रोलॉजी। तो is the correct answer anthropology, ध्यान रखिएगा इसका करेक्ट आंसर होगा एंथ्रोपोलॉजी। आगे बढ़ते हैं हम यहाँ पर। हाँ भाई, हमने बात की एंथ्रोपोलॉजी। एंथ्रोपोलॉजी में मानव के विकास, रीति रिवाज, इतिहास, परंपराओं से संबंधित विषयों का अध्ययन किया जाता है। और आर्कियोलॉजी, तो ये तो हमने बात की यहाँ तक किसकी, एंथ्रोपोलॉजी की हमने बात की। यहाँ पर बात करें बेटा किसकी, आर्कियोलॉजी की, तो ध्यान रखोगे पुरातत्व संबंधी विज्ञान की शाखाएं क्या, आर्कियोलॉजी। इसके अलावा यहाँ पर इक्थियोलॉजी की हम बात करें, इक्थियोलॉजी में मछलियों का अध्ययन किया जाता है। एंड्रोलॉजी की हम बात करें, पुरुष स्वास्थ्य से संबंधित है, मुख्यतः प्रजनन स्वास्थ्य और मूत्र संबंधी यानी चिकित्सा विज्ञान की शाखा है। किसकी शाखा है? चिकित्सा विज्ञान की शाखा है। चलिए तो फिर आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या रहने वाला है आपका, तो ध्यान दीजिएगा प्रश्न क्रमांक 19, ध्यान दीजिएगा, पौधों में बीमारियों का अध्ययन और वह तरीका जिससे पौधे विरोध करते हैं या संक्रमण से सामना करते हैं कहलाता है। ऑप्शन ए है आपके सामने विकृति विज्ञान, ऑप्शन बी है क्रिया विज्ञान और ऑप्शन सी है फाइटोपैथोलॉजी और ऑप्शन डी है फोटोमॉर्फोलॉजी। तो ध्यान रखोगे क्या सही आंसर होगा, यानी कि जो पौधे होते हैं बेटा जब वो किसी संक्रमण से ग्रसित होते हैं तो अपना बचाव किस प्रकार से कर पाते हैं, या फिर यानी कि उनका जो संक्रमण से जो सामना करते हैं उसे क्या कहा जाता है। तो ध्यान रखोगे is the correct answer phytopathology. तो एक बात बता देता हूं मैं आपको यहाँ पर, देखो बात की जाए किसकी, फाइटो। फाइटो का मतलब क्या होता है यहाँ पर, पादप होता है। क्या होता है, पादप होता है। और बात की जाए बेटाओ किसकी, लोजी। लोजी का मतलब क्या होता है यहाँ पर, होता है स्टडी यानी कि अध्ययन। क्या होता है, अध्ययन होता है, जिसके अंतर्गत क्या किया जाता है, पादपों का अध्ययन, यानी इसमें रोगों से संबंधित जो संक्रमण की हम बात कर रहे हैं उसका क्या होता है यहाँ पर अध्ययन, तो वह क्या कहलाता है बेटाओ यहाँ पर फाइटोपैथोलॉजी का ध्यान रखना, लेकिन संक्रमण जरूर जोड़ना है इसमें, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
हाँ, आज का प्रश्न क्रमांक अपना बीसवां पढ़िएगा प्रश्न को। प्रश्न क्या है कि विज्ञान की एक शाखा जो जीवन या पृथ्वी से परे मौजूद जीवन की संभावनाओं से संबंधित है उसको क्या कहा जाता है? तो उसको क्या एंटोमोलॉजी बोला जाता है, या फिर एक्सोबायोलॉजी, या फिर माइकोलॉजी, या जीवाश्म विज्ञान। तो ध्यान रखिएगा is the correct answer exobiology. ध्यान रखोगे यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? एक्सोबायोलॉजी होगा। ध्यान रखना, जीवाश्म विज्ञान पेलियोबोटनी होती है। क्या होती है? पेलियोबोटनी होती है, जीवाश्म विज्ञान। ध्यान रखोगे। माइकोलॉजी की बेटाओ हम बात कर चुके हैं यहाँ पर, ठीक है, हमने बात की थी माइकोलॉजी की, हमने बात की थी फाइकोलॉजी की। माइकोलॉजी का जो अध्ययन होता है, ठीक है, उसके कवक आ जाते हैं, और जो फाइकोलॉजी है उसके वाल आ जाते हैं। चलिए, ये प्रश्न था प्रश्न नंबर बीस। आगे बढ़ते हैं, क्या प्रश्न है? चलिए हाँ भाई, कुछ महत्वपूर्ण बिंदु है इसके, तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पर क्या है इसमें। एक्सोबायोलॉजी अपना करेक्ट आंसर भी एक्सोबायोलॉजी था, तो ध्यान रखना एक्सोबायोलॉजी किसको कहा जाएगा। सबसे पहले तो ये किसकी ब्रांच होती है? विज्ञान की वह शाखा है जो जीवन या पृथ्वी से परे मौजूद जीवन की संभावनाओं से संबंधित है, ठीक है। इसी के बाद बात हमने बात की बेटाओ यहाँ पर किसके बारे में, तो ध्यान रखोगे एंटे एंटोमोलॉजी की अगर हम बात करें बेटाओ यहाँ पर, तो एंटोमोलॉजी किसको कहा जाएगा इसकी बात करें बेटाओ यहाँ पर, तो ध्यान रखोगे इसके शाखा के अंतर्गत क्या किया जाता है बेटाओ, किसका अध्ययन किया जाता है? कीटों का अध्ययन किया जाता है। तो ध्यान रखोगे क्या कि कीटों का अध्ययन किया जाता है किसके अंतर्गत? एंटोमोलॉजी के अंतर्गत। ध्यान रखोगे माइकोलॉजी की हम बात कर चुके बेटाओ, माइकोलॉजी के अंतर्गत कवकों का क्या किया जाता है बेटाओ, अध्ययन किया जाता है। और जीवाश्म विज्ञान हम बात करें, ठीक है, पेलियोबोटनी की हम बात करें बेटाओ, ठीक है, तो ध्यान रखोगे यहाँ पर इसके अंतर्गत क्या किया जाता है, यहाँ पर पादपों के अवशेषों का क्या किया जाता है बेटाओ, अध्ययन किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये महत्वपूर्ण बिंदु थे आपके लिए जो चलिए तो आज तक की अपनी ये क्लास थी, यहाँ पर एक महत्वपूर्ण क्लास थी ये, और जिसके अंतर्गत हमने बात की बेटाओ यहाँ पर महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। और ये जो महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके, ये railway group D, railway LP, ठीक है, एनटीपीसी, और इसके साथ में ही सीईटी, और इसके अलावा पशु परिचर, इन सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए ये प्रश्न महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। तो अगर आप इस चैनल पर नए हो तो DJ Sir classes के चैनल को सबसे पहले तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ठीक है, और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट्स तक पहुंचा दीजिएगा, ताकि आपको इसके अलावा और जो क्लासें होगी वो क्लासें भी मिल पाएगी। तो ध्यान रखिएगा, अगर आप क्लासों को यानी कि और क्लास देखना चाहते हो आप, तो DJ Sir classes के चैनल को सब्सक्राइब करना, ठीक है, और क्लास को ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट्स तक पहुंचा दीजिएगा, ठीक है। आपको ये जो क्लास है इसके अलावा इसके बाद आएगी बेटा आज की अपनी पहली क्लास थी, मैं बता देता हूं आपको। इसके अलावा सेकंड जो क्लास आएगी, ठीक है, तो मेरे को आपका इंतजार रहेगा कि अगर ये क्लास आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कि क्लास आपको कैसी लगी है। और एक बात और, क्या देखिएगा पीछे, DJ Sir classes के साथ करिए अपनी एक्सपर्ट तैयारी, सीमित समय के लिए ऑफर है आपके पास में यहाँ पर ALP, ठीक है, technician, और जिसमें संपूर्ण सीबीटी फर्स्ट और सीबीटी सेकंड के लिए ऑनलाइन क्लास, ऑनलाइन जो कोर्स है वह उपलब्ध है, जो मात्र कितने रुपए में है, तो ध्यान रखोगे यहाँ पर मात्र ग्यारह सौ रुपए में उपलब्ध है। जल्दी से जल्दी DJ Sir classes के ऐप को डाउनलोड कीजिएगा। जल्दी से जल्दी क्या करना है आपको, DJ Sir classes के ऐप को डाउनलोड करना है और क्लासों को देखना है आपको अच्छे से, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, ये महत्वपूर्ण क्लास थी अपनी यहां तक की, और इसमें ध्यान रखोगे आप, अगर आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताते हो मेरे को कि आपको क्लास कैसी लगी है, तो आपको और अच्छी से अच्छी क्लास मिलने वाली है। तो ध्यान रखिएगा, आज तक यही है, ठीक है, समाप्त करते हैं हम। Good night.